भारत माता की भारत माता की भारत मैं सबसे पहले तो इस सभाग्राह में उपस्तित एंडिये घटक दलों के सभी नेता गान नव निर्वाचीत सभी साउसत गान और हमारे राज सभागे भी साउसत गान आप सबका रदे से बहुत बहुत आभार व्यक्त करता है मरे ने खुशी की बात है कि इतने बड़े समू को आज मुझे यहां स्वागत करने का आउसर मिला है जो साथ ही विजयी होकर के आए हैं वे सभी अभिनंदन के अधिकारी हैं लेकिन जिन लाखो कारकरताओं ने दिन रात परिशम किया है ने उन्होंने दिन देखा न रात देखी और इतनी भैंकर गर्मी में हर दल के कारकरताने जो पुरुशार्थ किया है मैं परिशम किया है मैं आज सम्विधान सदन के इस सेंटर होल से सर जुका करके उनको प्रणाम करता हूँ साथियो मेरा बहुत सवभाग्य है के इंडिये के नेता के रूप में आप सब साथियों ने सर्वसम्मति से चून करके मुझे एक नया दाहित्व दिया है और इसके लिए मैं आपका बहुत बहुत आभारी हूँ ब्यक्ति के जीवन में एक मैं जवाबदारी का ऐसास करता हूँ जब दोहजार उन्नीस में इस सदर में मैं बोल रहा था आप समने मुझे नेता के रुप में चुना था और तम मैंने एक बात पर बल दिया था विश्वास आज जब आप मुझे फिर से एक बार ये दाईत्व देते हैं इसका मतलब है कि हम दोनों के बीश हम अपस में विश्वास का सेत्व इतनों मजबूत है ये अतूट रिस्था विश्वास की मजबूत धरातल पर है और ये सबसे बड़ी पूजी होता है और इसलिए ये पल मेरे लिए भाव करने वाले भी है और आप सब के प्रतिज़ चीतना धन्यवाद करूँ उतना कम है साथियों बहुत कम लोग इन बातों की चर्टा करते हैं साथ उनको सूप नहीं करता होगा लेकिन हिंदुस्तान के इतने महान लोकतंत्र की ताकत देखिए कि NDA आदेश में 22 राज्यों में लोगों ने उनको सरकार बना करके सेवा करने का मौकत देखिए हमारा ये एलाइंस सच्चे अर्थ में भारत की असली जो स्पिरिट है जो भारत का आत्मा है भारत की जड़ों में जो रचा बसा है उसका एक अर्थ में प्रतिवीम भाय है और मैं इसलिए कह रहा हूँ कि थोड़ी नजर करे हमारे देश में दस ऐसे राज्ये जहां हमारे आदिवासी बंधों की संख्या प्रभावी रूप से है निरनायक रूप से है जहां इस आबादी आदिवासीों की ज़्यादा है ऐसे दस राज्यों में से साथ राज्यों में एंडिये सेवा कर रहा है साथियों हम सर्वपंत संभाव के हमारे संभिधान को समर्पित है और देश में चाहे हमारा गोवा हो यह हमारा नौर्थ इस्ठो जहां बहुत बड़ी मात्रा में हमारे इसाई भाई बन लेते है आज हम उन राज्यों में भी एंडिये के रूप में सेवा का आउसर हमें मिला साथियों प्री पोल एलाइंस हिंदुस्तान के राजनीती के तिहास भाई तो बेचारा सावन नागरी के मान के चलता नहां भी चार जून के बाद रुप्य मिल जाएगा इसलिए उन जाके खड़ा रहे गया और अब उसको धका मारा जा रहा है डंडे मारे जा रहा है वहाँ से निकाला जा रहा है अब इस प्रकार का चुनाव यह अपने आप में देश के गरीबों का अपमान है हमारे देश के सामान नागरी को का अपमान है और कभी भी देश ऐसी हरकोतों को न भूलता है नहीं कभी माप किये बिना माप कभी करता है साथियों हमारे लिए संतोस की भाव करें कि हमें कमिट्मेंट से काम कर रहे है दस साल में हमने पचीस करोड गरीबों को गरीबी से बाहर निकाला है गरीब कल्यान का एक सुरक्षित मजबूत कबच दिया है हमने उसको और उसके अंदर भी एक नए एस्पिरेशन पाता हुए है कि हाँ अब मुझे गरीब नहीं रहना है और उसके लिए मुझे से जो हो सकए हम मैं हर अवसर का फाइदा उठाऊंगा तीन करोड गरीबों को घर यह ऐसे कहने का अकड़ा नहीं है जी कितनी महनत पढ़ती है मुझे मालू है लेकर हम सफलता पुर्वक इसको कर पाए है चार करोड लोगों को दे चुके हैं तीन करोड का हम संकल्प लेकर के आज से आगे बढ़ेंगे यह यह भी हिम्मत है कि चार करोड देने के बाद जिन परिवारों का विस्तार हुआ है जरूरत पड़ी हैं और राज्यों की भी उसमें इच्छा है तीन करोड नए घर बनाने का संकल्प सब्तर वर्ष के आउसे उपर के वेक्तियों को नागिलकों को पांच लाग रुके तक इलाज के लिए मुफ्त इलाज की व्रवस्ता मुद्रय उद्दा के तहरत हमारे नवजवानों को कारोबार के लिए बिस लाग तक करे उनकी बैंक से उनको लोन मिले इसकी व्रवस्ता यह मैं समता हूं कि वाइदा हमारे पीसरे कारकाल की एक गारंटिया सब मैं तो भी बताता नहीं हूँ लेकिन इन गारंटियों के प्रति हम committed हैं और उसे पूर्ण करने के लिए हम कोई कमी नहीं रखेंगे साथियों गरीब का ससक्तिकर और मिडल क्लास को सुवीधा यह हमारी प्राफ्पिक का है क्योंकि मध्यंबर्ग अब इस देश का एक बहुत बड़ा चालक बढ़ भारत की ग्रोस स्टोरी में यह ऐसे ऐसे नए फोर्सिस में देख रहा हूँ जो हमारी बहुत बड़ी शक्ति बनने वाले हैं और इसलिए हम उस पर भी उत्रा ही और मृडल क्लास की बचत कैसे बढ़े सेविंग कैसे बचे बने उसके लिए उसके कॉलिटी ओफ लाइप के लिए हम क्या कर सकते हैं हमारी योजराओं का विस्तार कैसे किया जाए हमारे निती नियमों में बड़लाव यह हमारा कमिट्मेंट है और हमने हमारे पिछले कायरकाल में नारी शक्ति बंदन अधिनियम करके उस बात को हमने आगे बढ़ाया और वो दिन दूर नहीं होगा जब हमारे सदन में बहुत बड़ी आजाद में हमारी माता ये बहने देश का नेतृत्व करती भी दिखाई देगी इस पूरे चुनाओं में हम सबसे ज़्यादा महिला उमीदवारों को टिकर देने वाली पार्टी रहे है हमारा कमिट्ट हमारी महिला सांसदों को जो आशिरवाद देश की जिनता ने दिया है मैं इसके लिए विशेश रुप्ष उनका आप खायर वेक्तर दखाई और साथियों आपने देखा होगा जी ट्वेंटी समीट में दुनिया के सामने एक विशे लेकर के हम बड़े आग्रस से गई हैं और वो है विमेन लेड डेवलोप्मेंट एक बार हमारा इस प्रकार का कमिट्मेंट बनता है तो परिवर्तन बिलकुल सापने जराता है साथियों हैंडी ये का ये कार का बड़े फैसलों का है तेज विकास का है और अब हम समय घवाना नहीं चाहते कि हम पांच नंबर की इकोनामी से तीन नंबर की इकोनामी पर पहुँच रहे हैं और ये खाली पांच और तिन का अंकड़ा नहीं है उसके कारण जो अर्थ बवस्ता का कद बन जाता है वो साहमान ने मानवी की आशा अकांचाओं को पुरी करने के लिए सरल्टा बढ़ जाती है देश के लिए जो जरूरत है वो आराम से पुरी करने का सामर्थ बन जाता है और इसलिए हम उस दिशा में बड़ी कोशिश करके आगे बढ़ना चाहते है राज्यों का सहयोग भी उसमें उतना ही महत्वपों है और भारत के समिधान ने हमसे जिस प्रकार का दिशान देश किया है कोपरेटिव फैडरलिजिम का लेकिन मैंने उसमें आगर रखा है कॉम्पेटिटिव कोपरेटिव फैडरलिजम हमारे राज्यों के बीच में भी तंदुर स्पर्दा हो राज्यों और केंदर के बीच में भी तंदुर स्पर्दा हो हम अच्छा करने की स्पर्दा करे और उस दिशा में हम आगे बढ़ना चाते हुआ हमने देखा है कि जब मैं कॉम्पेटिव कोपरेटिव फैडरलिजम की बात करता हूँ आपने देखा G20 समीश हम एक जगा पर कर सकते थे हम भी मालाय पहन करके फोटो निकल वा सकते थे लेकिन हिंदुस्तान के अनेक शहरों में दोस्टों से ज़्यादे मिटिंगे हुई और दुनिया भरके निती निर्धार जो कहें G20 देशों के और बागी भी 5-7 देशों के वो हिंदुस्तान के कौने-कौने में गए उनके देशों में जाकर भारत के विवित था, भारत के विशालता इसकी चर्चा कर रहे हैं उनके लिए अस्ष्य रहे हैं हमने तो दिल्ली आकर जिब आपीस जाते हैं तो पता ही ने था कि देश इतना बड़ा है तो यह अपनी एक काकट का परिशे हुआ है हमने कोविड में देखा राज्यों के साथ, कोपरेशन के साथ हमने जिस प्रकार से लड़ाई लड़ी और एक शूत्र में रहकर किला है दल किसी का भी हो सरकार में लेकिन हमने इस काम को किया क्योंकि हमारा कोपरेटिव फैडरलिजम के प्रतिक कमिट्मेंट है एस्प्रेशनल डिस्टिक एक ऐसा मोडल है गवरनन्स का जिसमें राज्य भी उतना ही सक्रियता से हमारे साथ जुड़े हुए है और दुनिया के लिए जो डेवलपिंग कंट्रीज हैं उनके लिए गवरनन्स का एक ऐसा मोडल प्रसूत हो रहा है जिसका आप तो केस्टेडी की रुप में उसको हम जल्दी से जल्दी उस स्टेट की एवरिज तक लाना चाहते हैं देश का रीजन कोई भी क्षेत्र हो सरवांगे इन विकास को लेकर घम चले है साथियों गट दस वर्स बैए इंफ्रास्ट्रॉक्चर के क्षेत्र बैए हमने एक बहुत बड़ा हैनि सोचने में भी बड़ाव लाए जबीन पर तो लाई लाए वन्हारे देश में सोचा चलेगा यार बारे एक बार कर लो न उस साहरे में से बड़ाव नहीं है अब तो अच्छा ही चाहिए बड़ा ही चाहिए जल्दी से जल्दी पहुँचाने वाला चाहिए सामान ने मानवी के मन को हमने इस तरहे प्रेडिट में किया है और पुर्शार्त करके हमने उस दिशा में काम किया है पांच साल में हमें गती शक्ती हैनि इस प्रकार के प्रेटफर्म पर जो काम किया है जो काम 6-6-8-8 मेने तक नहीं होता था वो आज 15-20 दिन में कर सकते हैं सट टेक्नलोजी का उप्योग करके हम क्याब कर रहे हैं और यह जब होता है तो उसका मूल फाइदा देश के नवजवानों के लिए रोजगार के अतीज अवसर बन जाते हैं उनके लिए जीवन में सिलेक्षन के लिए बहुत बना दायरा बढ़ जाता है और वो हमें साथिवा आज भारत दुनिया में विश्वा के लिए एक नया मैनुफेक्रिन हब के रुपे उभर रहा है और जब हम मैनुफेक्रिन हब कह रहे हैं तब सिर्फ electronic goods या services के मैं बात नहीं कर रहा हूँ मैं food processing में भी आज दुनिया में हम बहुत तेजी से आगे बढ़ रहे हैं और वो भारत के किसानों को बहुत बढ़ी ताकत दे रहे हैं उसी प्रकार से space हो, artificial intelligence हो, start-ups की बात हो, skill job opportunities की बात हो आज भारत बहुत तेजी से आगे बढ़ेगा, बढ़ रहा है, ये मेरा विश्वास है साथियों, मुद्रा योजना, ड्रोम दीदी, विश्व कर्मा योजना, इसने भी नई संभावनाओं को जन्म दिया है साथियों, हमारी संस्कृति, हमारी विराशत, उसके प्रती हम जीतना ध्यान केंद्र करेगे, दुनिया के लिए आकरशन का केंद्र बनेगा और इसलिए, हम उन्दिशा में, और मैं मानता हूँ, भारत के लिए एक तूरिजा में एक ऐसा एवन्यू है, जो गत, सताथ दिमें हमें कभी, आपसे लेकर के, पीछे के सो साल में कहूं, ऐसा आफसर नहीं मिला है, जैसा आने वाले 25 साल में मिलने वाला है दुनिया, दुनिया भारत की तरफ मुड़ने वाली है, अब हमारा काम है, हम इसके लिए आवश्यक व्रवस्ताओं को विक्सित करें, हमारी विरासत के परतिहम, हमारा पर्येटन का विकास करते हुए, एक बिन बिन सिचुएशन का हम फाइदा उठाए, और उसमें बहुत अधिक निवेश की संभावनाएं मैं देखता हूँ, और यह ऐसा क्षेतर है जितमें हर्स करके लोग कमाता है, गरीब से गरीब आदमी भी कमाता है, और बड़ी-बड़ी होटल बाला भी कमाता है, हर को इसमें कमाता है, और हमने टूरिजम के हम बल देना चाहते हैं, की पोल एलाइंस इतना सफल कभी भी नहीं हुआ है, जीतना की एंडिये हुआ है, और यह गढ़वन्दन का विजय है, हमने बहुमत हासिल किया है, और मैं कई बार कह चुका हूँ, शब्दा अलग होंगे, लेकिन मेरे भाव, उसमें एक सातत्य है, सरकार चलाने के लिए, बहुमत आवशक है, लोकतंत्र का वही एक सिध्धान्द है, लेकिन देश चलाने के लिए, सर्वमत बहुत जरूरी होता है, और मैं आदेश वाशियों को यहां से विश्वाद दिलाना चाहता हूँ, कि आपने जिस प्रकार के हमें बहुमत दे करके, सरकार चलाने का सवभाग्य दिया है, यह हम सब का दाईत्व हैं, कि हम सर्वमत का निरंतर प्यास करेंगे, और देश को आगे ले जाने के लिए, हम कोई कोर कसर नहीं छोड़ेंगे। साथियों, एंडिये को करीब करी तीन दसक हो चुके हैं, यह आजहादी के 75 साल में, तीन दसक एंडिये, यह सामान निखटना नहीं हैं जी, विविजटता से भरे हुए अपनी लोकतांत्रिक और सामाजी ग्रचना के बीच हुए, यह तीन दसक की आत्रा, एक बहुत बड़ी मजमूती का संदेश देती हैं, और मैं आज बड़े गर्व के साथ कहता हूँ, कि कसी एक समय वो था, कि संगठन के कारकर्ता के रूप में, इस एलाइंस का हिस्सा था, द्रवस्ताओं से जुड़ा रहता था, और आज सदन में बैठ करके, आपके साथ काम करते करते, मेरा भी नाता इसे तीस साल लगा रहा है, और मैं कह सकता हूँ, हकीकोंतों के अज़त्थों के अधार पर कह सकता हूँ, यह सबसे सफल एलाइंस है, हम गर्व से कह तक नहीं है, कि पांच साल का टर्म होता है, इस एलाइंस ने तीस साल में से पांच-पांच साल के तीन टर्म सफलता पुर्वक पार किये हैं, और एलाइंस चोथे टर्म में एंटर कर रहा है, साथियों, इस बात को जो राज़लिती के विशेशग्य है, अगर मुक्तमन से, मुक्तमन शब्द बहुत महत्पका है, बे सोचेंगे तो पाएंगे कि एंडिये कि सत्ता प्राप्त करने का या सरकार चलाने का कुछ दलों का जमावडा नहीं है, ये राश्ट्र प्रथम की मूल भावना से, नेशन फर्स देप्रपी कमिटेड वैसा ये समूह है, और तीस साल का लंबा कालखन शुरू में साइदे एसेंबल हुआ होगा, लेकिन आज मैं कह सकता हूँ कि भारत के राज नितिक व्यवस्था में एक और्गेनिक अलाइंस है, और ये मुल्य, स्रदेय टल्वेहरी वाजपाई, श्री पकास सिंग्जी बादल, श्री बारताप ठाकरे, श्री जॉर्ज फनाडी, श्री शरद्यादव, अंगिनत नाम में कह सकता हूँ, इन लोगों ने जिस बीश को बोया था, वो आज भारत की जनता ने, विश्वास का सिंचन करकर के, इस बीश को बटबुख्ष बना दिया है, और हम सब के पास, ऐसे महान नेताओं की, विराशत है, और हमें इसका गर्व है, बिते दस वर्षों में हमने, एंडिये की उसी विराशत, उसी मुल्यों को लेकर के, निरंतर आगे बढ़ने का, और देश को आगे बढ़ाने का, प्रयास की जनताओं का, राजनीती के विश्लसा करेंगे, तो देखेंगे, कि एंडिये का जो लोग दिखते हैं न, उसमें कॉमन चीज नजर आती है, और वो है गुड गवर्णन्स, इन सबने, अपने अपने समय में, अपने अपने कारकाल में, जब जब जहां सेवा करने का मोका मिला है, गुड गवर्णन्स इस देश को दिया है, और इस प्रकार से, एंडिये एक प्रकार से, एंडिये कहते ही, गुड गवर्णन्स, यह अपने आप परियावाची बन जाता है साध्यों हम लोगों के सभी के कायरकाल में चाहे मैं गुजरात में रहू हो रहा हू या बाबु हमारे आंदर में रहे हो या नितिजिने के लिए भरपूर सेवा की हो हम सब के अंदर केंद्र बिंदु में हैं गरीब का कल्यान के अंदर स्थ रहा है और देश ने एंडिये के गरीब कल्यान के गुड गवर्णनस के दस साल को देखा है इतना नहीं मैं कह सकता हूँ देश ने इसे जीया है जनता जनारण ने सरकार क्या होती है सरकार क्यों होती है सरकार किसके लिए होती है सरकार कैसे काम करती है इसको पहली बार अनुभव किया है वर्णा जनता और सरकारों के बीच में एक खाई की व्यवस्ता ही बनी हुई थी हमने उसको पाठ दिया है हमने सबका प्रयास का मंत्र देश को नई उचाई पर ले जाने के लिए चरितार्थ करके देखा है साथियों एंडिये सरकार में हम अगले दस साल में मैं बहुत जिम्मेबारी के साथ कह रहा हूँ अगले दस साल में गुट गवरनन्स विकास नाहरीकों के जीवन में क्वालिटी अफ लाइड और मेरा व्यक्तिक अद्रुप से बहुत बड़ा ड्रीम है मैं लोग तंत्र की समरुद्धी को जब सोचता हूँ तो मैं चाहता हूँ कि सामान्य मानवी के जीवन में से और खास करके मध्यमबर्ग उच्च मध्यमबर्ग उनके जीवन में से सरकार की दखल जितनी कम हो उतनी लोग तंत्र की मजबूती है और आज के टेक्नोलोजी के यूग में बहुत आसानी से हम वरना एक दिन में दस काम हो तो दस अलग अलगो सारी चीज़े मांगेगे विकास का नया अध्याय लिखेंगे विकास का नया अध्याय लिखेंगे जनता जरारदन की भागीदारी का नया अध्याय लिखेंगे और सब मिलकर के विक्सीज भारत के सपने को साकार करके रहेंगे साथ यह एंडी एक मैं और मैं अगर विस्तार से कहूं तो सदन में किसी भी दल का कोई भी जड़ प्रतिनीदी होगा मेरे लिए सब बराबर है जब मैं सब्ता प्रयास की बात करता हूँ तो मैं सदन में भी चाहिए वो लोग सभाओ या राच सभाओ हो हमारे लिए सब बराबर है और यही एक भाव है जिसके तारण तीस साल से एंडी एलाइंस मजबूती के साथ आगे बढ़ा है अपना पराया कुछ नहीं है सब को गले लगाने में हमें कभी कोई कमी नहीं रखी है उसी का परणाब है कि जनता का विश्वास भी जीत पाते हैं साथियों हमने दो हजार चोवी समय जिस टीम भावना से काम किया है और ग्रास्रूट लिवल पे किया है सिरफ फोटो आप किर्दान ने तक मिल करके हाथ हिलाएं और पिर तुम तुमारे रस्ते में मेरे रस्ते ऐसा नहीं ग्रास्रूट लिवल तक सबने मिल करके यह जो काम किया है और उसी ने हमें और्गेनिक अलाइंस का सामर्थ दिया एक दूसरे का सहयोग किया है हर किसी ने यहीं सोजा जहां कम वहां हम अगर तो कमी है तो मैं आउँगा मैं मैंनत करूँगा लेकिन तुम्हें कमी नहीं रहने दुगा जहां कम वहां हम यहर कारकरता ने जीकर के दिखाया है और तभी तो जीत आती है साथियों कभी कभी मैं कह सकता हूँ कि हमारा दस साल का अनुभव है भारत के हर खेत्र का और भारत के हर नागरिक का जो aspirations है रीजनल aspirations है बे और national aspirations इसका एक अतूट नाता होना चाहिए इसके बीच में हवा तक गुजर न सके इतना जुड़ा होना चाहिए तब देश आगे बरता है साथियों इस शुनाओ मैं मैं कुछ उलेग जुरू करना चाहूंगा जो मेरी नजरी से मेरे देखा है दक्षीड भारत में एंडिये ने एक नई राजनीती की नीव मजबूत की है अब देखे करना चाहिए इन तेलंगना अभी अभी तो इनकी सरकारे बने थी लेकिन पल भर में ही लोगों का विश्वास तूट गया प्रहम से लोग बार आ गए और एंडिये को गले लगाद गया करना चाहिए और तेलंगना में दोनों जगाद साथियो तमिल नाडू मैं तमिल नाडू की टीम को भी बढ़ाई देना चाहूँगा और वहां अमारा एंडिये समूब बहुत बड़ा भी है और कईयों को पता था कि हम एक साथे छीट नहीं लड़ा पाएंगे लेकिन इस लड़ाई में हम साफ रहेंगे और मैरे बहुत से एंडिये के साथ ही तमिल नाडू मैं ऐसे हैं कि जिनका कोई उमिदवार नहीं था लेकिन इस जंडे को भूचा रखने के लिए वो जीजान से जुटे थे और इतलिए आज तमिल नाडू मैं भले हम सीट नहीं जीत पाएं लेकिन जिस तेजी से एंडिये का वोटशेर बढ़ा है वो साफ साफ संदेश दे रहा है कल में क्या लिखा हुआ है हमारे सेंकडों काड़करताओं के बलिदान हुए है UDF हो या LDF हो शायद हिंदुस्तान के राजनितिक जीवन में इतना जुल्म एक विचार धारा को लेकर के जीने वालोगों पर हुआ होगा तो सिर्फ मैं कह सकता हूँ केरल में हुआ है जम्मू कश्वीर से भी जादा हुआ है उसके बावजुद भी सामने कहीं विजय नजर नहीं आता था उन्होंने परिश्म की पराकास्था में कभी पीछे नहीं रहे पीडियां खपा दी पीडियां खपा दी और आज पहली बार साउसद में केरल से हमारा प्रतिनी भी बन क्या है साथियों अरुनाचल में हमने लगातार हमारी सरकार बनती रही है और भारी समर्थन से बनती है सिक्किम में भी हमारे नडिया की सरकार करीब परी क्लीन स्वीप के साथ परुना चल प्लीन शी, आंध्र, मैं अब बाबु को पूछ रहा था, बोले हिस्टोरिक से हाइस गुत्री है, और जो यहां दिखता है ने पवन, यह पवन ने यह आंधी है, हांध्र ने इतना बड़ा हमारे प्रति जन्मत दिया है, हिंदुस्तान के लिए एक सामान्य मानवी की विकास की यो जीजी विशा है, उसका प्रतिवी मैं है, और महाप्रभु जगन्नाच और मैंने अनुभव किया हमेशा, मैं हमेशा मानता हूँ इस्वर का नेक रूप होते हैं, लेकिन जब मैं भगवान महाप्रभु जगन्नाच जी को याद करता हूँ, तो मैं हमेशा मानता हूँ, यह गरीबों के देवता है। और वहाँ, जो क्रांती रूप पन्नाव आया है, मैं इसे एक डिवोलुशन देख रहा हूँ, और मैं इसके साथ कह सकता हूँ, कि विख्सिद भारत का हमारा जो सपना है, आने वाले पचीस वर्थ, पहले मैंने दस साल कहा था, यह मैं पचीस साल कह रहा हूँ, आने वाले पचीस साथ, महाप्रभु जगन्नाच जी की कृपा से, उडिशा, देश की विकास यात्रा के ग्रोथ एंजिन पर की एक होगा। साथग्यों, हम लोग जब चार जून के नतीजे चल रहे थे, मैं तो अपने काम में कुछ भेस्त था, बाद में फॉन्फे नहराज चुरू हो गए, तो मैंने किसी को पूछा, यार यह तो ठीक है, आकड़े मागडे तो, मुझे यह बताओ कि EVM जिन्दा है कि मर गया? क्योंकि, यह लोग ताइ करके बैठे जे, कि भारत के लोगतंत्र और लोगतंत्र की प्रक्रिया के प्रदी विश्वासी लोगों का उड़ जाए, और लगास्तार, EVM को गालिज देना, और मुझे तो लगता हुथा कि साइदी इस बार, वो EVM की अर्थी निक्याश जुलूस निकालेंगे, लेकिन चार जुन शाम आते आते, उनको ताले लग गए, EVM ने उनको चुप कर दिया, यह ताकत है भारत के लोगतंत्र, यह ताकत है भारत के निस्पत्ता की, यह भारत की ताकत है भारत के चुनावी तंत्र की, चुनावायों की, और मैं मानता हूँ कि यह, आशा करता हूँ कि, पाँच साल तो अब EVM साइद मुझे नहीं सुराइजेगा, लेकिन जब 29 में हम जाएंगे तो फिर से साइद EVM को लेकर करके नाजनी की चुरुआत करीगे, लेकिन के सुत्रे के सब्बाव बहुत कावब है, अब देखिए चुनाव के समय मैं ने पहली बार देगा, शायद हर तीसरे दिन, इलेक्शन कमिशन के काम में रुकावाट आएं, इसके लिए सुप्रीम कोड के दरवाजे खट-खट आए गए, पार्टी, पार्टी के अप्लिकेशन, और एक ही टोली थी, और लोग तंतर के प्रतिक दिन का भरो भार अविश्वास है से लोग, सुप्रीम कोड का उप्योग करते हुए, कैसे रुकावट डाले, इसका अंदिरंतर प्रियास करते रहें, और चुनाव आयोक की ताकत का एक बड़ा हिस्सा, अदालतों में, इस पीक अवरस में, चुनाव के पीक अवरस में, यहने कितनी निराशा लेकर के, यह लोग मैदान में आये थे, कि उन्होंने पूरा हमला, उसी इंस्टिटूट पे लगा दो, ताकि चुनाव के कोई भी बड़नाम कर लें, यह शडियंत्र का हिस्सा था दोस्तों, और कभी भी देश उनको माप नहीं करेगा, साथियों, इंडी गड़भन्दन वाले, जब इवी इनका विरोध करते हैं, तो मैं सिरफ एक चुनाव के रूप में नहीं देख रहा हूं, मैं मानता हूँ यह लोग आधार के सोच वाले लोग है, टेकनोलोजी को हम महत्व न समतने हैं, टेकनोलोजी स्विकार करने को तयार है, और यह सिरफ एवी इम में दिखाई दिया, यूपी आई में दिखाया, जब हमने कहा हाँ, हिंदुस्तान के लोग डिजिटल ट्रांचेक्शन करें, यह फिंट कर सकते हैं, उस आधार को रोकने के लिए सुप्रीम कोड में बार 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 जाकर के परिशानियों पहता है, यह प्रगतिर के विरोधी, आधुनिक्ता के विरोधी, टेकनोलोजी के विरोधी, इंडी अलाइंस, हमने देखा है, साथ्यों इस देश के लिए, यह भी चिंता का विशह है, कि विश्व में भारत के लोकतंत्र की ताकत को कम आकने का प्रयाज़, और कितना एक्स्ट्रीम है, मैं दुनिया में ढोल पीट रहा हूं, कि हम मदर आप डेमोक्रेसी हैं, और यह दुनिया में जाकर बता रहे हैं, नहीं नहीं हमारे देश में देमोक्रेसी हैं, कोई नहीं को मोधी बेट गया है, चाय बेचने वाला यहां पहुंच कैसे गया, कुछ तो गरबर की होगी, यह जो इनकी मनस्तिती है, भारत के नागरीकों को चुनाव प्रक्रिया के प्रतिया विश्वात पैदा करे का जो उ दुनिया भी भारत के लोकतंत्र की विविदता, विशालता, व्यापकता, गहनता, इन सब को भी जानने समझने के लिए आकर्शित होगी, ऐसे इस चुनाव के नतीजे में देख रहा हूं। साथियों जब दोजार एक तारीकों मत्दान पूरा हुआ है, और चार तारीकों काउंटी, इस बीच की चीजों को आप देखिए, योजना बत तरीके से देश को हिंसा की आग में जोकने क्या भाशा, बयान दिये जा दिए, यहां इखटे होना, यहां पहुंचना, यहां क करना, कुछ लोग इस चीज को गंबीर नहीं लेते हैं, लेकिन यह बहुत गंबीर है, आप भारत के लोकतंत्र को पहले उसकी ववस्ता को अनाधर करते हो, अब परियाम आने से पहले एक ऐसा माहोल बना दो, कि बस आग लगा देंगे, हर प्रकार जिन शब्दों का अर्थ का प्रयास किया, हरे चुनावे के ऐसा लोकोत सब होता है, कि ज़्यादा से ज़्यादा लोकों को हम जोड़े, तोड़ने के लिए नहीं होता है, लेकिन हर प्रकार से कोशिज यह ही की गया है, साथियों, मैं मानता हूँ कि दोहजार चुबिस के लोक सबहा के चुनाव के जो नतीज़ है, हर परामिटर से देखेंगे, दुनिया यह मानती है और मानेगी, कि यह एंडिये का महा विजय है, और आपने देखा, दो दिन कैसा चला, चैसे हम तो हार चुके, गये, सब चारों कर देखा था, क्योंकि उनको अपने कारकरताओं का मोरल हाई करने के लिए, ऐसे कालपनी, परेव, यह करने पड़ रहे हैं, और साथियों, गढ़बंदन के इतिहास में, अगर आपड़ों के हिसाब से देखें, तो यह सबसे मजबुत गढ़बंदन की सरकार है, लेकिन, कोशिस है की गई कि इस विजए को स्फिकार ने करना, उसको पराजय के छाया में डुबो के रखना, लेकिन उसके ऐसी चीज़ों की बाल मुर्ति हो जाती है, और हो भी गई, लेकिन देश वासी जानते हैं कि नहम हारे थे, नहम हारे हैं, लेकिन चार तारिक के बाद हमारा जो व्यहवार रहा है, वो हमारी वो पहचान बताता है, कि हम विजए को पचाना जानते हैं, हमारे समस्कार ऐसे हैं, कि विजए की गोद में उन्माद प्यादा नहीं होता है, और नहीं पराजित लोगों के प्रती उपहास करने के हमारे समस्कार है, हम विजए को भी पचाते हैं, और प्राजित का भी उपहास करने के विक्रुती हम नहीं पाते हैं, कि हमारे समस्कार है, अब किसी भी अबालक को पूछो, कि मैं लोगसभा के चुनाओं के बाद सरकार किसकी बनी, एंडिये, पर हारे कहां से भई, पहले भी अंडिये थी, आज भी अंडिये और कल भी अंडिये, आप सोचिए, दस साल बाद भी, दस साल बाद भी, कॉंग्रेस, सो के आंकेड़ों को नहीं छुपाई, और अगर मैं 14, 19 और 24 तीन चुनाओं को जोड़ करके कहूं, कॉंग्रेस के तिन चुनाओं जोड़ हूं, तो इन तीन चुनाओं में जितनी सीटे ने मिली है, उससे जानदा हमें इस चुनाओं में मिली है, और मैं साब देख रहाँ थाती हो, इंडी वालों को अंदाज नहीं है, वे धीरे धीरे पहले तो डूब रहे थे, अब तेज गती से ये गर्त में जाने वाले हैं। उसके सामर्थे को समझ नहीं पाए है, या समझना चाहते नहीं है, भारत के सामानी व्यक्ति की भी एक समझ है। और जो जमीन से जुड़ा रहता है ने, वो समझ को छूता है, समझता है, पैचानता है, वो बहाँ नहीं है। साथ में इन लोगों का जो बहवार रहा है चार तारीक के बाद, मैं आशा करता था, कि वे लोकतंतर का सम्मान करेंगे। लेकिन उनके बहवार चार लगता है कि शायद उनमें ये समस्कार आएं, इसके लिए मैं और इंतजार करना पड़ेगा। और तो मैं ज्यादा कुछ कह नहीं सकता है। और ये वो लोग हैं जो खुद की पार्टी के पीम का अपमान करते हैं। इसके निर्णों को फार देती है। खुद के पार्टी को विदेशी में माना आजाए तो उसके लिए चैर नहीं होती थी। इस सारे दरशे आप देखें हैं। अब मैं समझता हूँ कि इन सारी स्थितियों मैंसे हम लोकतंत्र के मजबूति हैं। जनता जमादन के परती आस्था इसको हम। साथियों लोकतंत्र हमें सबका सम्मान करना सिखाती है। विपक्ष मैं भी जो सांसच जीत करके आए हैं। मैं उनको भी बदाई देता हूँ। और मैं पिछले दस वर्ष में एक चीज मिस कर रहा था। कि डिबेट, पार्टिसिपेशन, क्वालिटी अब डिबेट, मैं मिस कर रहा हूँ। लेकिन मैं आशा करता हूँ कब इस नया जो सदन बना है, वो कमी मुझे खलेगी नहीं, शायद हमारे साथ ही भी, राष्ट हीट की नियत के साथ सदन में आएंगे, और भने वो विपक्ष में बैठे हूँ। लेकिन राष्ट के विपक्ष में नहीं है, हमारे विपक्ष में है, राष्ट में हम सब एक ही पीस हमें है। राष्ट में हमारे कोई पक्ष में नहीं है, राष्ट में हमें 140 करोर है। और मैं आशा करता हूँ, कि वो राष्ट हीट की भावना को लेकर के सदन में आएंगे, सदन को सम्रुद्ध देने में वे कुछन कुछ योगदान करेंगे। सत्वे 24 का जनादेश, एक बात को बार बार मजबूती दे रहा है, बार बार मजबूती दे रहा है कि पेश को आज के वातावर्म है, सिर्फ और सिर्फ एंडिये पर ही भरोसा है। और जब इतना अतूट विस्वास है, इतना भरोसा हैं, तो स्वाबाविक हैं, देश की अपेश्याएं भी बढ़ेगे। और मैं इसे अच्छा मानता हूँ, और हम सब का कर्तब भी मानता हूँ, और इन अपेश्याओं को पूर्ण करने के लिए, और मैंने पहली भी कहा था, कि जो दस्वर्थ हमने काम किया है, वो तो ट्रेलर है। और वो मेरा चुनावी वाक्या नहीं था, यह मेरा कमिट्मेंट है, हमें और तेजी से, और विस्तार से, और तेज गती से, देश के आकांशाओं को पूर्ण करने में, रती फर्मी बिलम नहीं करना है। जनता जनारण चाहती है, हम पहले से ज़्यादा डिलीवर करें, जनता चाहते हैं, हम खुदी हमारे पुराने रखो और तोड़ें। और मैं साथियों एक तरफ NDA रखो, दूसरी तरफ भारत के लोगों के सपने और संकल्पों को रखो। तो मैं कहूंगा NDA, New India, Develop India, Aspirational India. और इसी केस, इसी सपने और संकल्पों को पुरा करना, ये हम सब का संकल्प भी है, कमिट्मेंट भी है, और हमारे पास रोड मैप भी है. साथियों, NDA ने हमेशां, Corruption Free, Reform Oriented, स्थीर सरकार बेश को दी है, जब जब हमें अवसर मिला, हम लोगों ने काम किया है. उसके सामने, Congress नेचरुत वाली यूपिये, अब उन्होंने पुरानी अपनी छबी सुधार निकले नाम बदल दिया, लेकिन पहचान गोटालों की है, आए दिन गोटाले, ये ही पहचान दही है. और नाम बदलने के बावजुद भी, देश उनके गोटालों को नहीं भुलाएं, उनको नकारा है. और मैं कह सकता हूं साथियों, इंडी एलाइंस वालों ने एक व्यक्ति का ओपोज करने के बन पॉइंट एजन्दा के कारण, देश की जन्ता ने उनको ही ओपोजिशन में बिठा दिया है. है, एंडी ये विख्सिद भारत इस संकल्प को लेकर के चुनाओं में गया था, देश के लिए सकारत मक्ष सोच को लेकर के गया था. देश की युवाँ शक्ति के सामर्थे का समझ करके नए अवसरों को लेकर गए देश को आगे बढ़ने की बात लेकर के गया था जब हमारे सामने जो लोग पे भरम पहलाना जूट पहलाना यही गुमरा करने वाले काम यही करते रहे थे अब NDA और उनका का देखें इवन नामांकन में जाएंगे तो भी आपको देखेगा उनका चुनाव प्रचार उनका नामांकन हम लोगों का एक एक दरश्य देख रही है जोर उनका एक एक दरश्य देखिए कितना बढ़ान तरह है हर चीज में उनका करेक्टर दिखाई देता है और क्या रहा है फोटोगाप के लिए तो हमें एलाइंस गोशित कर दिया है लेकिन कितने ही राज्यों में वह आपस में लड़ते रहे हैं चुनावी जंग में एक दूसरे की पीट में चुरा बहुंकते रहे हैं कभी उन्होंने कहा कि यह तो हमारा वैचारी के ऐलेंस है वह विचाव लेवल पर ठीक है बागी नीचे तो हमारा अपना हम तयार करेंगे और अब फिर वोनों ने कहां कि हम तो सीट के आधार पर एलाइंस करेंगे टोटल नहीं करें यह भी खेल खेला और अभी अभी तो चुनाव कुनाव शुरू कर दिया कि यह तो हमारा एलाइ हो चुका है इसका मतलब यह हुआ कि वो सिर्फ पर सिर्फ सत्ता सुख के लिए एक दुसरे का साथ देने की कोशिश करते थे लेकिन उनमें उनका अगर स्वार्थ निश्चित होता तो साथ देना वरना नहीं देना यह करक्टर था साथियों यह लोग कितने ही बड़े जूठे बोलते रहे हैं और आप देखिए चुनाव के समय है उन्होंने देश के सामाने नागरी को गुम्रा करने के लिए जो परचियां बाटी कि यह देंगे और वो देंगे और डिकना देंगे फलाना देंगे दो दिन से मैं देख रहा हूं कि कॉंग्रेस के दफ्तरों पर लोग कतार लगा के खड़े हैं कि यह परचियां एक लाग रुपिया कोहां है लाओ भाई मांग रहे हैं लोग यानि आपने जनता जनादन के आखों में कैसा है उनको ब्रमित किया कैसी आख में दूल जो तो बेचारा समय नहीं कि मान के चलता नहीं चार दून के बाद रुपिया मिल जाएगा इसलिए उन जाके खड़ा रहे गया और अब उसको धका मारा जा रहा वहां से निकाला जा रहा है अब इस प्रकार का चुनाओ ये अपने आप में देश के गरीबों का अपमान है हमारे देश के सामान नागरिको का अपमान है और कभी भी देश ऐसी हरकवतों को न भुलता है नहीं कभी माप करता है साथियों हमारे लिए संतोस की बाद है कि हमें कमिट्मेंट से काम कर रहे हैं दस साल में हमने पचीस करोड गरीबों को गरीबी से बाहर निकाला है गरीब कल्यान का एक सुरक्षित मजबूत कवच दिया है हमने उसको और उसके अंदर भी एक नए एस्पिरेशन पाता हुए है कि हाँ अब मुझे गरीब नहीं रहना है और उसके लिए मुझे से जो हो सकए हम मैं हर अवसर का फाइदा उठाऊँगा तीन करोड गरीबों को घर यह ऐसे कहने का अकड़ा नहीं है जी कितनी महनत पढ़ती है मुझे मालू है लेकर हम सफलता पुर्वक इसको कर पाए है चार करोड लोगों को दे चुके है तीन करोड का हम संकल्प लेकर के आज से आगे बढ़ेंगे यह यह भी हिम्मत है कि चार करोड देने के बाद जिन परिवारों का विस्तार हुआ है जरूरत पड़ी है और राज्यों की भी उसमें इच्छा है तीन करोड नए घर बनाने का संकल्प सब्तर वर्ष के आउसे उपर के व्यक्तियों को नागिल्कों को पांच लाग रुके तक इलाज के लिए मुफ्त इलाज की गवस्ता मुद्रय उद्दा के तहत हमारे नवजवानों को कारोबार के लिए विस्त लाग तक करे उनकी बैंक से उनको लोन मिले इसकी व्यवस्ता यह मैं समझता हूँ कि वाइदा हमारे पीसरे कारकाल की गारंटिया सब मैं तो भी बताता नहीं हूँ लेकिन इन गारंटियों के प्रति हम कमिटेड हैं और उसे पूर्ण करने के लिए हम कोई कमी नहीं रखेंगे साथियों गरीब का ससक्तिकर और मिडल क्लास को सुवीधा यह हमारी प्राफ्पिक का है क्योंकि मध्यंबर्ग अब इस देश का एक बहुत बड़ा चालक बढ़ भारत की ग्रोस स्टोरी में यह ऐसे ऐसे नए फोर्सिस में देख रहा हूँ जो हमारी बहुत बड़ी शक्ति बनने वाले हैं और इसलिए हम उस पर भी उत्रा ही और मिडल क्लास की बचत कैसे बढ़े सेविंग कैसे बचे बने उसके लिए उसके क्वालिटी अफ लाइप के लिए हम क्या कर सकते हमारी योज़नों का विस्तार कैसे किया जाए हमारे निति नियमों में बढ़ला हो कैके बिढ़ आ जाए उस mph पर भी हमाने विवारस दिनों मकाम तारते हैं साथियों पंचायच से पार्लामेंट तक हमारी नारी शक्ती की सक्रिय भागीदारी यह हमारा कमिट्मेंट है और हमने हमारे पिछले कायरकाल में नारी शक्ती बंदन अधिनियम करके उस बात को हमने आगे बढ़ाया और वो दिन दूर नहीं होगा जब हमारे सदन में बहुत बड़ी आजाद में हमारी माता ये बहने देश का नेतृत्व करती भी दिखाई देगी इस पूरे चुनाओं में हम सबसे ज़्यादा महिला उमीद्वारों को टिकर देने वाली पार्टी रहे हैं हमारी महिला सांसदों को जो आशिरवाद देश की जिनता ने दिया है मैं इसके लिए विशेश रुठ्ष उनका आप खाय वेक्तर देखाएं और साथ की आपने देखा होगा जी ट्वेंटी समीट में दुनिया के सामने एक विशे लेकर के हम बड़े आग्रस से गई हैं और वो हैं Empowerment of Women, Development of Women इन सारी बातों को था हम परिशेत है हमने एक नया सित किया है और हम जी ट्वेंटी समीट से भी इसको आगे बढ़ा रहे हैं Women-led Development एक बार हमारा इस प्रकार का commitment बनता है तो परिवर्तन बिलकुल सापने जराता है साथियों हैंडी ये का ये कार का बड़े फैसलों का है तेज विकास का है और अब हम समय घवाना नहीं चाहते हैं कि हम पांच नंबर की इकोनामी से तीन नंबर की इकोनामी पर पहुंच रहे हैं और ये खाली पांच और तिन का अंकड़ा नहीं है उसके कारण जो अर्थ वववस्ता का कद बन जाता है वो साहमान ने मानवी की आशा अकांचाओं को पुरी करने के लिए सरलता बढ़ जाती हैं देश के लिए जो जरूरत हैं वो आराम से पुरी करने का सामर्थ बन जाता है और इसलिए हम उस दिशा में बड़ी कोशिश करके आगे बढ़ना चाहते है राज्यों का सहयोग भी उसमें उतना ही महत्वपों है और भारत के समिधान ने हमसे जिस प्रकार का दिशांदेश किया है कोपरेटिव फैडरलिजिम का लेकिन मैंने उसमें आगर रखा है हमारे राज्यों के बीच में भी तंदुर स्पर्दा हो हम अच्छा करने की स्पर्दा करें और उस दिशा में हम आगे बढ़ना चाहते है कि जब यह मैं कोपरेटिव फैडरलिजिम की बात करता हुँ आपने देका G20 समीठ हम एक ज googah पे कर सकते थे हम भी मालाई पहन करके फोटो निकल वा सकते थे लेकिन हिंदुस्तान के अनेक शहरों में दोस्टों से ज़्यादे मिटिंगे हुई और दुनिया भर के निती निधार जो कहें G20 देशों के और बागी भी 5-7 देशों के वो हिंदुस्तान के कौने-कौने में गए उनके देशों में जाकर भारत के विवित था भारत के विशालता इसकी चर्चा कर रहे हैं उनके लिए अस्षर है हमने तो दिल्ली आकर जब आपिस जाते हैं तो पता ही ने था कि देश इतना बड़ा है तो यह अपनी एक टाकत का परिशे हुआ है हमने पोविड में देखा राज्यों के साथ कोपरेशन के साथ हमने जिस प्रकार से लड़ाई लड़ी और एक शूत्र में रहकर कि लड़ाई दल किसी का भी हो सरकार में लेकिन हमने इस काम को किया क्योंकि हमारा कोपरेटिव फैडरलिज्म के प्रतिक कमिट्मेंट है एस्पिरेशनल डिस्टे के एक ऐसा मोडल है गवरनन्स का जिसमें राज्य भी उतना ही सकरियता से हमारे साथ जुड़े हुए और दुनिया के लिए जो डेवलपिंग कंट्रीज हैं उनके लिए गवरनन्स का एक ऐसा मोडल प्रसूत हो रहा है जिसका आप तो के स्टेडी की रुप में दुनिया के एनिया की उल्पिंग के स्टेडी करना चुरू की है अब उसको हम आगे बढ़ाते हुए एस्पिरेशनल ब्रॉक की तरब ले जा रहे हैं ताकि हमारे ग्रास्रूट लेवल पर भी जो वीक एरियाद है जहां सुविधाय अभी सामान एवरेज से भी नीचे है उसको हम जल्दी से जल्दी उस्टेट की एवरेज तक लाना चाहते हैं देश का रीजन कोई भी ख्षेत्र हो सरवांगे इन विकास को लेकर घम चले हैं साथियों गट दस वर्स बैह हैं इंफ्रास्ट्रूटर के एक शेत्र बैह है हमने एक बहुत बड़ा है हैंने सोचने में भी बढ़ लाव लाए जबी इन पर तो लाई लाए गोँना हमारे देश में सोजा चलेगा यार अब बारे एक बार कर लो ना उस साहरे में से बड़ावनी है अब तो अच्छा ही चाहिए बढ़ा ही चाहिए जल्दी से जल्दी पहुंचाने वाला चाहिए सामान ने मानवी के मन को तो हमने इस प्रेडिट में किया है और पुर्शार्ट करके हमने उस दिशा में काम किया है पांच साल में हमें गति शक्ति यह इस प्रकार के प्रेटफॉर्म पर जो काम किया है जो काम 6-6-8-8 मैंने तक नहीं होता था वो आज 15-20 दिन में कर सकते हैं से टेकनोलोजी का उप् पाइदा देश के नवजवानों के लिए रोजगार के अती अवसर बन जाते हैं उनके लिए जीवन में सिलेक्शन के लिए बहुत बना दाइरह बढ़ जाता है और वो हमें सात्यों आज भारत दुनिया में विश्वा के लिए एक नया मैनुफेकरिन हब के रुपे उभर है और जब हम मैनुफेकर हैं हम कह रहे हैं तब सिर्फ इलेक्राणी गूर्ट या सर्विसिस के में बात नहीं कर रहा हूं मैं फूट प्रसेसिंग में भी आज दुनिया में हम बहुत तेजी से आगे बढ़ रहे हैं और वो भारत के किसानों को बहुत बढ़ी ताकत देरे वारत उसी प्रकार से स्पेस हो अर्टिफिशन इंट्रिशन हो स्टार्ट अप्स की बात हो स्कील जॉब ऑफर्चुनिटी इसकी बात हो आज भारत बहुत तेजी से आगे बढ़ेगा बढ़ रहा है यह मेरा विश्वास है साथ्यों मुद्रा योजना ड्रों दीदी विश इश्व कर्मा योजना इसने भी नई संभावनाओं को जन्म दिया है साथ्यों हमारी संस्कृति हमारी विरास्त उसके प्रति हम जीतना ध्यान केंदित करेंगे दुनिया के लिए आकरशन का केंदर बनेगा और इसलिए हम उन्दिशा में और मैं मानता हूं भारत के लिए तूरिजा में एक ऐसा एवन्यू है जो गत सतादी में हमें कभी आथ से लेकर के पीछे के सो साल में कहूं ऐसा आफसर नहीं मिला है जैसा आने वाले 25 साल में मिलने वाला है दुनिया भारत की तरफ मुड़ने वाली है अब हमारा काम है इसके लिए आवश्यक का विकास करते हुए एक बीन मीन सिच्वेशन का हम फाइदा उठाए और उसमें बहुत अधिक निवेश की संभावनाएं मैं देखता हूं और यह ऐसा क्षेत्र है जितमें हर्स करके लोग कमायते हैं गरीब से गरीब आदमी भी कमाता है और बड़ी बड़ी होटल बाला कमाता है हर को इसमें कमाता है और हमने टूरिजम के हम बल देना चाहते हैं बहुत पोटेंशल है आज इंफ्रसक्टर के ख्षेत्र खुले है इसका फाइदा सुमें तया है एक रेलवे हो हमारे एक्स्प्रेस भेव हो यह हमारा याताद जितना बहतर हो और हमारा डिजिशन करेक्टिविटी का जो काम है इसके लिए एक बहुत बड़ा पोजिटिव ग्राउंड तहर कर रहा है और जिसका फाइदा मिलने वाला है और जो वोकल फॉर लोकल और रीजनल टूरिजम इसको एक बल देने का काम है साथ्यों अब दुनिया एक नए यूग में प्रवेश रही है जिस समय और जोगी क्रांती हुई है उस समय हम गुलामी के दौर से गुजर रहे हैं तो और जोगी क्रांती का जितना फाइदा लेना चाहिए हम नहीं ले पाई है कि अब एक नया यूग शुरू हो रहा है थिल ग्रीन एर भारत के पांस बहुत समभावना है और हम इसके लिए आने वाले दिनों माए ग्रीन हुडरोजन की बाध हो ग्रीन एनर्जी यह या ग्रीन जॉब्स हो या ग्रीन मोबिलिटी हो इन सारे विश्यों को हम इतनी तेजी से आगे बढ़ाना चाहते हैं ताकि इस हरीत यूग का नेत्रुत्वा दुनिया में भारत का सामर्त सिद्ध कर दें यह हम चाहते हैं साथ यह इसी सिंसेल में इस पांच जून को जब परियावरान दिवस था चार जून को नतिज़ें आ गए थे तो उसी दिन मेरे मन में विशारा है कि कारकम पांच जून को हमने आरम किया एक पैड मा के नाम हर किसी को मा के प्रतिसर्दा होती है और मैं भी देश वासियों को कहूंगा कि आने वाले समय में कभी आपकी माताजी का जन्मदीन हो क्या कोई और सुब दिन हो अपनी मा के नाम पर एक पैड लगाए और मा जिवीत है तो साथ लेकर जाईए उनकी उनकी फोटू रख करके एक पैड लगाए और वो अपनी मा का भी सम्मान होगा और धर्ति मा के सेवा होगी हम इन दो माताओं के सेवा करें साथियों एंडिये अब भारत आइसोलेशन में नहीं जी सकता वैश्विक परिवेश में भारत की भूमी का दिनों दिन भहुत बढ़ती चली जा रही है 2014 में जब एंडिये के सरकार बनी पूरे विश्व में उसी एक पल से एक नया जिग्यासा प्यादा हुई थोड़ी आशा के संकेत उनको नजर आने लगे और फिर उस बढ़लाव बहुत बढ़ा तेजी से आया और पिछले 10 वर्स में भारत ने जिन कामों को बढ़ लिया है आज भारत की छबी विश्व बंधु की बन चुकी है दोस्तों विश्व हमें एक बंधु के रुपे स्विकार कर रहा है और जब दुनिया हमें विश्व बंधु के रुपे स्विकारती है तो हमारी बैस्विक जिम्मेवालियों को भी हमने हमारे आने वाले रोड मैप में महत्वत देना हीु होगा और भारत के सफल बिदेशनिती ने अच्छे परणाम भी दी है हमने हर संकट को उस प्रकार से हेंडल किया जिस प्रकारते मानवी मुल्यों को हमने प्राथिक्ता दी उसका प्रणाम है कि सामान ने मानवी के मन में इस विश्व बंधु वाला भाव बहुत मजबूत हुआ और भारत का सेवा भाव का जो करेक्टर है उसको विश्व ने पहचाना है चाई उक्रेन का संकट हो चाई अफगानित का संकट हो हर हमारे लोगों को बचाना हो हमने किसी भी इक में हमने कोई कमी नहीं रखी है और साथियों ये समता की कारण भारत में निवेश की संभावना ये बहुत बढ़ने वाली है मैं राज्यों से भी कहूंगा कि आप प्रगति सिल नितियां बना कर रेडी रहे है विश्व आज आपके आंगन पर दरवाजे पर दसक दे रहा है और जो राज्य जाम्रा फर्स्ट नितियों के साथ आएगा जो राज्य उन कम्पनियां भी देश याने वाले लोगों को ठीक से हैंडल करेगा उसको benefit मिलने ही वाला है और भारत ने जो नीतिया बनाई है भारत ने जो वातारों बनाया है उसका लाब भारत के हर राज्य को मिलना चाहिए और उद्धिशा में हम तेजी से काम करना चाहते हैं साथियों हमने G20 समीट में देखा है दुनिया का भारत के प्रती नजर्य बढ़ला है जो लोग इन चीजों को मैलूटली देखते हों को उनको पता होगा कि G20 एक प्रकार से कई संकटों से गुजर रहा था उतार चड़ाव आते रहते से विखराव भी नजर आ रहा था लेकिन भारत में G20 आने के बाद नए प्राण से भर गया है नया सामर्था आ गया है और ये भारत की ताकत है को उसने पुरे विश्व को जोड़ने में G20 के माद्यम से बहुत बड़ा काम किया है और उसके इन दिनों भी है जो परिणाम आये उसके बाद मेरा काफी समय विदेश के सरकारों से फोन अभिलेंदर स्विकार करें में गया है और शायद में जेना 14 में 19 में भी ऐसा नुभव नहीं था जितना इस बाहर फ्लो है दुनिया के करीब करीब अब नाम ले उसने भारत को सुबेशा वेक्ते की है या बात करने के कोशिश की है यानि ये वैश्मित जो हमारा दाकत है उसका परिचे करवा रहा है और उसके कारण में मानता हूँ कि बीश्व में हमारा सम्मान और साथ-साथ भारत में निवेश्ट ये दोनों संभावनाएं बढ़ रही है साथ जो हमारे संभिधान का पच्चतरवा भर्ष है हम चाहते हैं कि संभिधान हमारी संभावने संस्ताओं का सरोक्षन भर्ष इसके मातर के लिए है ऐसा नहीं कोई अदालत में धाराओं का उप्योग करके काम करने के लिए नहीं है ये एक हमारी भावना है हमारा स्पिरिट है और हमें इस पच्चतर साल को ऐसे मनाना है ताकि हम संभिधान के स्पिरिट को जन जन तक पहुँचाएं हर जन को समिधान की जो भावना है कर्तबे की भावना है अनेक बात इसे इस बात है उसका बड़े उद्धिशा में हम काम करना चाहते है साथियों चत्रप्रती सिवाजी महाराग के राज़ा भिशेक के 350 वर्स के उत्सों में देश आजरंगा हुआ है और हम हमारे लिए सबसे बड़ी प्रेना है जो दुश्मे राश्ट्र प्रफम की भावना है चत्रप्रती सिवाजी महाराग को याद करते हैं राश्ट्र प्रफम की भावना हमें मजबूती देती हैं और इसलिए हम देश में इसी एजेंडर को आगे रखते हुए और जब इसी समय ये साथे तिन सो साल का परवाया है तो हम हमें अपनी पॉलिसी और परफॉर्मंस और सामान्य मानवी का जीवन बहतर करना है उसमें जरा भी बिलम नहीं करना है साथियो विकास की सारी तैयारियां रोड मैप लेकर को हम चलेंगे ही चल रहे हैं लेकिन साथ साथ हम नहीं नहीं सांसद आये हैं कुछ पुराने सांसद है कोई ज़्यादा अनुभवी सांसद भी है आप देखते हैं कि इन दिनों पिछले दो दिन से आप टीवी पर देखते होंगे एक भी सच्चा ही मुझे उसमें नजर नहीं आई कोई ये कह रहा है कोई वो कह रहा था सब मैंने कि कहा वी ज़्यादा पूछो थे जानकरी लाते कहा से गबगोले चला रहे है किसी के खाते में कुछ भी डाल करके चल रहा है मतलब ये थोड़े दिन क्योंकि दस साल से ऐसे उसर नहीं मिले है तो शायद ये उबाल ज़रा ज़्यादा रहेगा लेकिन आप मान के चलिए जी ऐसे लोग कोई पहुँचेगे बस आप मेरा अच्छा सबन्द है मंत्री में आपका नमबर कर सकता हुआ हमें भी पता नहीं होता है हो सकता है मिनिस्टर बनने का ही रास्ता होगा तो हम भी गलती से उसका हाथ पकड़ लेते हैं और पता नहीं किस खाय में डुबो देता है कभी कभी तो साइद आप तो टक्नलोजी ऐसी है कि हो सकता है मेरे सिगनेचर से कोई लीश बार निकल जाए कि ये मंत्री बन गए हो सकता है कोई बुद्धिमान डिपांट्मेंट भी बार दे तो आज कर कई लोग सरकार बनाने में लगे हुए है मंत्री पद बांट रहे हैं पद बांट रहे हैं वबस्ता बांट रहे हैं मैं आपसे आगरपुर्व कहता हूँ और जो मोदी को जानते हैं ये सारे प्रयास निरर्फक है वे अवह भी किसे घब फोर आजाए तो बर देत्मर वेरिबाइक कीजिए कि जितने फोन किया है वो सचमुच में अथोरिटी है otherwise कोई भी कहा भाई आपको नाम हो गया है सुवे परिवार को बिला दीजिए सबस हमारों में आना है भो गया तो ऐसी गब बाजी करने वाली एक बहुत बड़ी फोज रहती है कुछ लोग आदतन करते रहते हैं कुछ लोग मजगाती लेकर और कुछ लोग बदिराद्य से करते हैं मेरा सभी सांसदों से आग रहा है कि हम इन सारे सरियंत्रों का शिकार न बने दूसरा हमारे जो हिंडी अलाइंस वालों ने इस चुनाव में फेक न्यूज में एक्स्परटाइज कर लिया डबल पीएचरी कर लिया उन्हों ने वो शायद इसका भरपुरूप्यों करेंगे हम कृपा करके इन चीजों से दूर रहें अफ़ाओं से दूर रहें यह जो टीम बैठी है वो अनुभवी टीम है मुझे भी सही सला देने वाली टीम है और इसलिए टीम मिल करके बहुत सही निर्णे करने वाली है कृपा करके ब्रेकिंग जिस्टि के अधार पर देश चलेगा नहीं यह मान के चलिए साथियों विक्सित भारत का संकल पर लेकर करके हम चले है तीन नंबर की इकनों में पहुंच रहा है मैं जानता हूँ निस्टित रोल में अपके साथ उसकों पार करने वाले हैं और मैंने पहले भी कहा था कि मेरा पल-पल देश के नाम है मेरा पल-पल आप लोगों के नाम है मैं 24 by 7 आवेलेबल हूँ हमें मिलकर के देश को आगे बढ़ाना है फिर से एक बार आप लोगों ने मुझ पर जो विश्वास जताया है जो प्यार दिखाया है और जो समर्थन दिया है वाकई मैं मानता हूँ भारत के लोक्तंतर के बहुत बड़ी ताकत मैं जीतना आपका आप हर व्यक्त पकर उतना कम हो और मैं विश्वास दिलाता हूँ कि मैं आपकी आशा आप एक्षाओं को पूरी करने में परिश्णम करने में कोई कमी नहीं रखोगा मेरे लिए जन्मा सिर्फ और सरफ बन लाइफ बन मिशन है और वो है मेरी भारत माता यह मिशन है 140 करोर देसवासियों के सपनों को पूरा करने के लिए खप जाना यह मिशन है 140 करोर देसवासियों को हजार साल की मुसीबतوں से जो गुजरी हुई पीडी दर पीडी है उसे मुक्त दिला करके सम्मान के साथ विश्व मैं मेरा हर देसवासि दुनिया उसे देखे तो उसका मन कर जाए काश हिंदुस्तान का है अरे डेजर मिल जाए तो अच्छा होगा यह मैं स्थिति पाइदा करना है उसका मन लाला ही धोना ते हिंदुस्तान ही है अरे आज जड़ा हाथ में लालू कुछ एनर्जी मुझे भी आ जाए मैं देश को इस उचाए पिले जाना चाहिए और साथियो मुझे पक्ता भी स्वास है आपका साथ आपका सयोग आप पानुभव बहुत बड़े परणामों की संभावना यह लेकर के आया है लोग सभा का एक गठन उन सभी आकाउंचाओं को पूरा करेगा मैं फिर एक बार आप सबका रदय से बहुत बहुत धन्यवाज करता हूँ अपका बार आप सबका रदया है